हेलो हेलो दोस्तों, Boss Of Indian Share Bazaar में आपका स्वागत है। सबसे पहले मैं आपका धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आपने मेरी वीडियो को प्यार दिया और इस तरीके से आप प्यार देते रहिए। तो आज हम डायरेक्ट टॉपिक पर आते हैं और हम, मैं आज आपको बताना चाहता हूँ कि आज हम जिस शेयर के बारे में बात कर रहे हैं वो डेली नया इतिहास रच रहा है और एक खरा सोना है जिसके रिटर्न्स बहुत प्यारे हैं। और जिस कंपनी के बारे में मैं आप बात करना चाहता हूँ वो डेट फ्री कंपनी है। डेट फ्री कंपनी है मतलब उसके ऊपर ज़ीरो कर्जा है, उसके ऊपर किसी भी तरीके का कर्जा नहीं है। ओके, जो बहुत आगे फ्यूचर में अच्छा परफॉर्मेंस, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस देने वाला है फॉर श्योर। ओके, हम बात कर रहे हैं रिलायंस की। रिलायंस बहुत सारी कंपनी है, तो रिलायंस में हम जिस कंपनी की बात कर रहे हैं उसके जो मालिक हैं मुकेश अंबानी, रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड की बात कर रहे हैं। आपको ये जानकर खुशी मिलेगी कि हम, कि हमारे देश का कोई शख्स दुनिया का फिफ्थ रिचेस्ट पर्सन है और एशिया का नंबर वन। ओके, मैं आपको कुछ न्यूज़ दिखाना चाहता हूँ, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि ये कल की न्यूज़ है। Mukesh Ambani jumps nine place to become world's fifth richest, मतलब उनका नौवां स्थान था जिसमें से वो जंप करके पांचवें स्थान पर, तो अब ये दुनिया के पांचवें सबसे अमीर आदमी बन गए हैं। इनका जो मार्केट कैपिटल है आज, आज के हिसाब से, आज की न्यूज़ के हिसाब से 14 लाख करोड़ रुपीस का इनका मार्केट कैपिटल है। इसके अलावा रिलायंस से रिलेटेड और भी न्यूज़ आ रही है, जैसे कि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अमेज़ॉन Reliance Retail में 9.9% का स्टेक लेने की बात कर रहा है, जैसे कि आप न्यूज़ में देख रहे हैं, ठीक है। Amazon reported, reportedly in talks to buy 9.9% stake in India's retail Reliance retail. आपने जियो का करिश्मा तो आप देख चुके हैं ऑलरेडी, हम सब जियो यूज़ भी करते हैं। और जियो से भी कहीं ज़्यादा इनका जो एक जो इनका Reliance Retail है वो आने वाला है, जो जियो से भी बहुत ज़्यादा ब्रॉड होगा, जो बहुत ज़्यादा बड़ा होगा। ओके, जो, जो मुकेश अंबानी को शायद दुनिया का सबसे अमीर आदमी भी बना सकता है। ओके, ये फ्यूचर की बातें हैं, बट हाँ हम इस पे भरोसा करना चाहिए क्योंकि इनका जो जियो मार्ट आप देख रहे हैं आजकल ऐड भी चल रही है। और जैसे कि आप सभी जानते हैं कि डिजिटल का ज़माना है, मुकेश अंबानी और ये रिलायंस इंडस्ट्री पहले पेट्रोल में काम किया करती थी, आप सभी जानते हैं। ओके, धीरूभाई अंबानी ने भी इस, इसकी नींव रखी थी। अभी जो ये अमेज़ॉन है, जो ये रिलायंस इंडस्ट्री है, ये आगे की तरफ बढ़ता जा रहा है, डिजिटल की तरफ जाता जा रहा है। जिससे पहले हमें जियो का हमने देखा कि किस तरीके से जियो आया, पूरा मार्केट कैप्चर किया, थर्टी टू थर्टी फाइव परसेंट इन्होंने पूरा मार्केट कैप्चर कर लिया। आज करोड़ों लोग इनका जियो यूज़ करते हैं, जियो सिम यूज़ करते हैं। ओके, इनकी बदौलत ही हमें एक बेहतरीन इंटरनेट बहुत सस्ते दामों में मिला। इसी तरीके से इनका अब रिटेल बिजनेस में उतर रहे हैं और बहुत ज़्यादा ये एक्सपेंड करने वाले हैं। तो अमेज़ॉन से रिलेटेड ये न्यूज़ आ रही है कि अमेज़ॉन जैसे कि पहले फ्यूचर ग्रुप मीन्स बिग बाज़ार को ख़रीदने वाला था, ओके, कोशिश कर रहा था, बट अब ये खुद रिलायंस इंडस्ट्री में 9.9% स्टेक लेने की कोशिश कर रहा है। इसके अलावा हम आज के परफॉर्मेंस के रिलायंस की बात कर लेते हैं तो हम देख रहे हैं कि आज का परफॉर्मेंस 4.4% की जंप देखी गई है आज जो आज के शेयर में, मतलब 90 रुपीज़ पर शेयर के हिसाब से इनका शेयर जो आज भागा है। हम पिछले पाँच दिन की बात करते हैं तो आप देखते हैं आज पाँच दिन में भी ये सीधे एकदम ऊपर की तरफ ही जाता जा रहा है। एक मही एक महीने की बात करते हैं तो एक महीने में भी देखो, हमेशा एक महीने में भी इसने प्रॉफिट ही दिया है, एक महीने में भी ऊपर ही है। ओके, इसके अलावा अगर हम सिक्स मंथ की बात करते हैं तो भी प्रॉफिट में है, ईयर टिल डेट की बात करते हैं और भी प्रॉफिट में है। इसके अलावा मैक्सिमम की बात करते हैं तो आप देख रहे देख सकते हैं कि किस तरीके का कितना प्रॉफिट इन्होंने इस तरीके से दिया है। ओके, अगर मैं पिछले छः महीने की बात करूँ, जब ये कोरोना आया था तो ये शेयर बहुत ज़्यादा ही गिर गया था, मतलब ये आठ सौ रुपये तक गया था लगभग, ओके, नौ सौ आठ सौ रुपये तक। ओके, और देख सकते हैं आज मतलब एक सौ चार परसेंट तक का प्रॉफिट, एक सौ एक सौ छत्तीस परसेंट, मतलब one thirty six point three three percent का इन्होंने इस मतलब पिछले तीन महीने में प्रॉफिट है, आप देख सकते हैं। मतलब जिसने पैसा मार्च में इस जब ये पेंडेमिक हुआ था, जब ये कोरोना आया था और ये शेयर गिर गया था काफ़ी बुरी तरह, तो ये किस तरीके से ये भागा। ओके, ये अच्छे शेयर की पहचान है कि जो भी शेयर हम लेते हैं और अच्छा कंपनी है, अच्छे मैनेजमेंट है, अच्छी स्ट्रेटजी ये यूज़ करते हैं, तो ये शेयर बेशक से कितना भी नीचे गिरा है तो ये आखिरकार बहुत ऊपर जंप मारता ही है। थोड़ा टाइम लगता है, बट इसने अपने तीन महीने में देख आप देख चुके हैं कि किस तरीके से इसने एक सौ one thirty six, one thirty eight percent के इसने Return दिए। हम आज के परफॉर्मेंस की इसकी बात कर लेते हैं। तो आज का जो इसका परफॉर्मेंस है, जैसे कि हम देख सकते हैं 52 वीक हाई इसने आज ही लगाया है, मतलब 21 देख सकते हैं 24 जुलाई 2020। ओके, आज आज ही इसने 52 वीक हाई लगाया है। 52 वीक लो इसका 23 मार्च को था, जब लोगों ने इसकी अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठाया। ओके, और आज डबल अपना पैसा डबल से भी ज़्यादा करके बैठे हुए। ओके, इसके डिलीवरीज़ की बात कर लेते हैं तो आज लगभग 25% की इसकी डिलीवरीज उठाई गई है, तो लोग इसमें बहुत ज़्यादा बुलिश है। ओके, इसके अलावा हम अगर इसके कंपनीज़ की बात कर लेते हैं शेयर पैटर्न की, तो सबसे ज़्यादा शेयर प्रमोटर्स के पास है। ओके, पब्लिक के पास 49% के शेयर इन्होंने दे रखे हैं और आप देख सकते हैं कि 2 जुलाई को ही इन्होंने छः रुपये पचास पैसे का इन्होंने डिविडेंड भी दिया है। ओके, बीच में राइट इशू भी इन्होंने लाया था बारह सौ सैंतालीस रुपये का। ओके, इससे और सबसे अच्छी बात यह है कि इन्होंने कोई भी शेयर जैसे कि आप देख रहे हैं जीरो, मतलब कोई भी शेयर इन्होंने गिरवी नहीं रखा है, कोई भी शेयर इनका प्लेज नहीं है। तो ये सारी अच्छी कंपनी की पहचान होती है कि एक तो इन, इस, कोई भी शेयर जीरो है, कोई भी शेयर इन्होंने गिरवी नहीं रख रखा। ओके, इनकी प्रमोटर्स की होल्डिंग भी अच्छी खासी है फिफ्टी परसेंट। इसके अलावा आपको बताना चाहूँगा, इसी पेंडेमिक में, इसी कोरोना वायरस के दौरान इन्होंने, मुकेश अंबानी ने खुद बीस हज़ार करोड़ रुपए अपनी कंपनी में लगाए थे और इसके शेयर्स खुद खरीदे थे। इसके अलावा अगर हम इसके रिटर्न्स की बात कर लेते हैं, इसके जिसने आज पैसे इसमें Invest किए होंगे उसे four point one five percent का प्रॉफिट हुआ होगा, जिसने एक वीक में किया है उसे twelve point two nine percent का प्रॉफिट हुआ है, जिसने वन मंथ किया है twenty four point two five percent का प्रॉफिट है। ओके, जिसने थ्री मंथ्स लगाया उसको भी प्रॉफिट है, सिक्स मंथ में ही प्रॉफिट है और ईयर टिल डेट में प्रॉफिट है। अब जैसे कि मैंने अपनी लास्ट वीडियो में आपसे बात करी थी इन्वेस्टमेंट का, जब ये वीडियो था तो मैंने आपको बताया था कि F D R D investment होते हैं, बट उसमें आपको उस तरीके का Return नहीं मिल पाता। ओके, बट अगर आप अच्छे अच्छे शेयर्स चूज़ करते हैं तो आपको पता चलेगा कि किस तरीके से ये Return दिए गए हैं। ये एफ डी आर डी से कहीं बेहतर इन्होंने Return दिए है। ओके, और आगे का फ्यूचर का प्लान इनका इतना अच्छा है, इनकी मैनेजमेंट इतनी अच्छी है और इनके अंदर अंदर की जो दूरदृष्टि वाली जो होती है, दूरदृष्टि इनकी बहुत अच्छी है, जिसकी वजह से ये ये शेयर बहुत आगे जाने वाला है। ओके, और किसी एनालिसिस ने एनालिस्ट ने बोला भी था कि ये शेयर अगले दो साल में, आज ये इक्कीस सौ छियालीस रुपये है, ओके, अगले दो साल में ये शेयर लगभग फाइव थाउजेंड रुपीज़ तक जाएगा। ओके, तो अगर आप एक लॉन्ग टर्म के लिए इस इसमें शेयर को ख़रीदते हैं, ओके, तो आपको ये बहुत ये शेयर बहुत अच्छा, बहुत बेहतरीन रिजल्ट देने वाला है। ओके, और इसके अलावा ये आपके पैसे को बहुत ज़्यादा बढ़ा देगा। तो मेरी विनती यही है कि अगर आप इसके ऊपर थोड़ा सा और रिसर्च कर लीजिए। डेट फ्री कंपनी है, अभी तक इनके अभी डेट था तो ये थोड़ा थोड़ा आ रहा, धीरे धीरे चल रहे थे, बट हाँ अब डेट फ्री हो चुकी है। ओके, इनके ऊपर किसी तरीके का कर्जा नहीं है, तो अभी तक ये आराम आराम से चल रहे थे, अभी तक ये कछुए की चाल चल रहे थे। ओके, बट अभी ये खरगोश की चाल चलने वाले हैं, बहुत तेज़ भागने वाले हैं। ओके, आपके शेयर्स या आपके पैसे को ये बहुत ज़्यादा बढ़ा देंगे। तो आप अभी Zerodha में या एंजल ब्रोकिंग में अपना अकाउंट ओपन कराइए और शेयर में Invest करिए। हो सकता है कि ये थोड़े बहुत दिन में नीचे नीचे चले जाए, तब आप खरीद लेना। ओके, और अभी भी खरीदते हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप लॉन्ग टर्म का विज़न रखिए, लॉन्ग टर्म के लिए खरीदिए, तो ये आपके शेयर को बहुत, आपके पैसे को काफ़ी बढ़ा देंगे, काफ़ी अच्छा Return देंगे, जो आप एफडी बैंक के सेविंग में आप कमा नहीं सकते, जो अर्न नहीं कर सकते। ओके, तो आज का वीडियो हम यहीं पर ही ख़त्म करते हैं। Thank you so much आपका वीडियो देखने के लिए। और इससे पहले कि आप आप इस वीडियो को क्लोज़ करें। मैं आपसे कहना चाहता हूँ प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, लाइक करिए और इस वीडियो को जहाँ हो सकता है जितने लोगों को जो भी ज़रूरतमंद है उनके साथ शेयर करिए ताकि उनके पास भी इस तरीके की नॉलेज पहुँच पाए। Thank you so much, God bless.